धान की फसल से बम्पर पैदावार लेने के लिए धान में हमें पहले खाद के रूप में कौन-कौन सी खादों को डालना चाहिए, जिससे किसान भाइयों हमारी जो धान की फसल है वह शुरुआती अवस्था से अच्छी ग्रोथ लेकर चले, उसमें कल्लों की संख्या किसान भाइयों बहुत ही ज़्यादा अच्छी आए और कल्लों की संख्या अच्छी आएगी किसान भाइयों तो हमारा जो धान का पौधा है वह अच्छा विकसित होकर हमको उससे बहुत ही बढ़िया और बहुत ही शानदार पैदावार मिलने वाली है। तो इसके बारे में किसान भाइयों हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो अगर आप किसान भाइयों अभी हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं किसान भाइयों, क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए धान की खेती संबंधित सभी छोटी बड़ी जानकारी की वीडियो निरंतर लाते रहते हैं। किसान भाइयों, धान में पहले खाद के रूप में हमको उन्हीं पोषक तत्वों को अपने धान की फसल में डालना चाहिए जिनकी आवश्यकता किसान भाइयों शुरुआती अवस्था में हमारी धान की फसल को होती है। बहुत सारे किसान भाई यहाँ पर गलती कर देते हैं, उनको जानकारी का अभाव होता है और वो बहुत सारे उर्वरक शुरुआती अवस्था में किसान भाइयों पहले खाद के रूप में डाल देते हैं, जिससे किसान भाइयों उनको फायदा होने के बजाय काफी ज्यादा नुकसान हो जाता है। ऐसे में किसान भाइयों हमको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि धान की रोपाई के समय पर हमने कौन-कौन से पोषक तत्वों को अपनी धान की फसल में डाला था। अगर किसान भाइयों आपने अपने धान की फसल में रोपाई के समय पर सिर्फ डीएपी डाली थी, उसके अतिरिक्त किसान भाइयों किसी खाद को नहीं डाला था या फिर उसके साथ आपने नाइट्रोजन का उपयोग किया था, तो किसान भाइयों सबसे पहला खाद आपको इस्तेमाल करना है वह है धान रोपाई के लगभग 20 दिन के बाद में जिंक सल्फेट। अगर किसान भाइयों रोपाई के समय आपने जिंक सल्फेट नहीं डाला था तो जिंक सल्फेट किसान भाइयों आपको जरूर डालना चाहिए। इससे किसान भाइयों जो हमारे धान की फसल का पौधा होता है उसकी जो पत्तियां होती है उसका जो हरापन होता है किसान भाइयों वह हरा भरापन हमेशा बना रहता है। साथ ही किसान भाइयों जिंक सल्फेट डालने से हमारी जो धान की फसल की पैदावार होती है वह भी बढ़ती है और शुरुआती अवस्था में किसान भाइयों हमारे धान की फसल के जड़ों के विकास के लिए, उसके ओवरऑल ग्रोथ के लिए किसान भाइयों जिंक सल्फेट बहुत ही ज्यादा फायदेमंद माना जाता है। और इससे किसान भाइयों हमारी जो धान की फसल होती है उसमें खैरा नामक रोग भी नहीं लगता। तो पहले खाद के रूप में किसान भाइयों आपको जिंक सल्फेट का उपयोग जरूर करना चाहिए। उसके बाद में किसान भाइयों जब आपकी धान की फसल 25 से 30 दिन के अंदर हो जाए, इस समय पर किसान भाइयों आपको दूसरी खाद के रूप में इस्तेमाल करना है यूरिया का। यूरिया में किसान भाइयों नाइट्रोजन 46% पाया जाता है, जिसको डालने के बाद किसान भाइयों हमारी जो धान की फसल है उसमें कल्लों की संख्या तेजी से बढ़ने लगती है। हमारी जो धान की ग्रोथ होती है किसान भाइयों वह भी बहुत तेजी के साथ बढ़ना शुरू हो जाती है। तो किसान भाइयों जब धान की फसल 30 से लेकर 40 दिन के आसपास हो जाती है, उस समय पर धान की फसल में किसान भाइयों कल्लों की संख्या बढ़ना शुरू हो जाती है। और इस समय किसान भाइयों हमारे धान के पौधे को नीड होती है नाइट्रोजन की, उसके लिए आपको यूरिया डालना है किसान भाइयों।
यूरिया की मात्रा आपको किसान भाइयों लगभग 30 से लेकर 35 केजी प्रति एकड़ के हिसाब से रखनी है। इतनी यूरिया किसान भाइयों पर्याप्त है हमारी धान की फसल के लिए। इसको अगर आप इस समय डालेंगे किसान भाइयों पहले खाद के रूप में, तो आपके धान की फसल में किसान भाइयों जो कल्लों की संख्या होगी वह भी काफी ज्यादा अच्छी आएगी। साथ ही किसान भाइयों हमारे जो धान की बढ़वार होगी वह भी बहुत तेजी के साथ होना शुरू हो जाएगी और हमारी जो धान की फसल है किसान भाइयों वह शुरुआती अवस्था से ही लहलहाती हुई चलेगी। इसके बाद किसान भाइयों अगर आपने धान रोपाई के समय पोटास नहीं डाला था अपनी धान की फसल में, तो धान रोपाई के लगभग 15 से लेकर 20 दिन के बाद में किसान भाइयों आपको एमओपी पोटास का भी उपयोग जरूर करना चाहिए। किसान भाइयों इसकी मात्रा आपको किसान भाइयों लगभग 20 केजी प्रति एकड़ के हिसाब से लेनी चाहिए और इसका छिड़काव किसान भाइयों आपको करना चाहिए। किसान भाइयों जो एमओपी पोटास होता है उसका जो काम होता है वह शुरुआती अवस्था से लेकर किसान भाइयों धान में बालियां भरने तक बहुत ही ज्यादा होता है, क्योंकि किसान भाइयों जो हमारी धान की फसल होती है उसको शुरुआती अवस्था में किसान भाइयों पोटास की आवश्यकता होती है और आगे चलकर किसान भाइयों हमारी जो धान की फसल में जब बालियां बनती हैं उसमें जब दाने का भरा होता है तो दानों में किसान भाइयों जो चमक आती है तो जो दाने का भरा होता है वह मोटे, वजनदार और चमकदार दाने का भरा होता है किसान भाइयों। और किसान भाइयों हमारे जो खेत का टेम्परेचर है वह भी पोटाश डालने के बाद किसान भाइयों नॉर्मल बना रहता है। तो शुरुआती अवस्था में किसान भाइयों पहले खाद के रूप में आपको पोटाश भी जरूर डालना चाहिए। इसका रिजल्ट किसान भाइयों बहुत ही बढ़िया और बहुत ही शानदार हमारी धान की फसल में देखा गया है। इसके अतिरिक्त किसान भाइयों आपको किसी भी ऊल जलूल खाद को डालने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। इन तीनों खादों को डालने के बाद किसान भाइयों आपके धान के पौधे की जो नीड होगी उसकी पूर्ति हो जाएगी। तो I hope किसान भाइयों कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।